नमस्कार मेरे प्यारे साथियों मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल SSC Solutions with अनुच आज हम 4 मार्च से लेकर 9 मार्च तक का Weekly Current Affairs के Important Questions पढ़ेंगे देखो सबसे पहला क्या है सबसे पहला है हाल ही में जो FATF है FATF की Full Form क्या है Financial Action Task Force का जो नया अध्यक्ष है किसे गोशित किया गया है तो वो किया गया है मेक्सिको को किसको किया गया है मेक्सिको को उसके बाद है जो अडाने गुरूप है उसने दक्षिन एशिया का सबसे बोड़ा गोला बारूद और मिसाइल कॉंप्लेक्स कहां लोंच किया है तो उसने किया है UP में कहां पे उत्तरपरदेश में उत्तरपरदेश के CM है योगी आधितेनाथ और गवर्नर है आनंदी बेन पटेल उसके बाद है हाल ही में जो BWF पैरा बैडमिंटन विश चैंपियनशिप 2024 का आयोजन कहां होगा या कहां आयोजित हुई है वो ही है थाइलेंड में कहां पे थाइलेंड में उसके बाद अगला है किस वर्ष तक किस वर्ष तक जो इस रो है वो चंदरयान 4 लौंच करेगा तो वो करेगा वर्ष 2028 तक इस रो क्या करेगा चंदरयान 4 लौंच करेगा उसके बाद है हाल ही में जारी जो तेंदुओं पर नई रिपोर्ट मनी है उसके अनुसार भारत में तेंदुओं की संक्या कितनी है तो वो है 13884 उसके बाद अगला कोशन आता है कि जो विश्व नागरिक सुरक्षा दीवस है कब मनाया गया तो वो एक मार्च को मनाया गया हाल ही में दुनिया में सबसे कम प्रजनंदर कहां दर्ज की गई है तो वो की गई है साउथ कोरिया में कहां पर की गई है साउथ कोरिया में उसके बाद है हाल ही में पहली अमेरिका भारत साइब किया जा रहा है 26 फरवरी से लेके एक मार्स तक और उसके बाद है हाल ही में अटुकल पॉंगल पर्व कहां मनाया गया है तो अटुकल पॉंगल की बात करूँ तो वह केलो मैं मनाया गया है केलों में सबसे इपर होता है नीσα- motivate कुंसा होता है नीसा-गांदी festival हमेशा फेपर में पूछा जाता है याद रखिएगा उसके बाद आता है देश का पहला semiconductor fab किस राज्य में स्थापित किया जाएगा तो वो किया जाएगा गुजरात में ठीक है उसके बाद आता है भारतिय फार्मा को मान्यता देने पहला Spanish राष्टर कोन बना है तो वो बना है निकारा गुवा ठीक है उसके बाद आता है हाल ही में विश्व वन्यजीव दिवस कब मनाया गया तो यह मनाया गया तीन मार्च को हाल ही में NSG का नया महानिदेशक किसे निक्त किया गया है तो यह किया गया है दलजीत सिंग चोधरी को हाल ही में किसे Global Achievement Best Teacher Award से सम्मानित किया गया है तो वो किया गया है संजीव कुमार को किसे सम्मानित किया गया है Global Best Teacher Award से सम्मानित किया गया है हाल ही में संयुक्त राष्टर परियावरण सबा के छटे सतर का आयोजन कहां किया गया है तो वो कया गया है नैरोबी केन्या में हाल ही में अंटार्टिका की मुख्य भूमी पर पहली बार किस वाइरिस ने दस्तक की तो वो की है बर्ड फ्लू ने जो चाप चरकुट त्योहार है जो चाप चरकुट फेस्टिबल है वो कहां मनाया गया मिजोरम में मनाया गया और हाल ही में संसद सुरक्षा का परमूख किसे नियुक्त किया गया है अनुराग अगरवाल को नियुक्त किया गया है शुन्य भेद भाव दीवस जो जीरो डिस् स्थिति को मनाया जाता है तो वो मनाया जाता है एक मार्च को ठीक है उसके बाद आते हैं अगले की तरफ अंतराष्ट्रिय गीता महुतसव सब दो हजार चोबिस क्या चीज अंतराष्ट्रिय गीता महुतसव दो हजार चोबिस कहां आयोजित किया गया है अपने पडोसी देश शिरलंका में भारत की जन ओश्दी पहल में शामिल होने वाला पहला देश कोन बना है निकार अगोवा पांच करोड आयुश्मान कार्ड जारी करने वाला देश का पहला राज्य कोन सा बना है यूपी बना है बारत और किस देश के बीच द्वेपशिय समुद्री अभ्यास समुदर लक्षमन हुआ है तो वो हुआ है इंडिया और मलेशिया के बीच में जो खेलो इंडिया युनिवर्स्टी गेम्स है उसका कॉन किसके द्वारा लॉंच किया गया तो वो लॉंच किया गया है निती आयोग के द्वारा उसके बाद आता है सीमा सुरक्षा बल बीस एफफ बोर्डर सेक्योर्टी फोर्स की पहली महिला स्नाइपर कौन बनी है तो सूमन कुमारी इंटरनेशनल बिग कैट अलाइंस का मुख प्रेजडेंट हैंद्रोपदी मुर्मू उनके नाम पर रखा गया है ग्लोबल रिसोर्स आउटलूक रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की जाती है यू एन एपी के द्वारा जारी की जाती है इसका हेड़गॉर्टर कहां पे है नेरोबी केन्या उसके बाद आता है अदीत किस ने किया तो यह किया है सरबानंद सोनोवाल ने हाल ही में परधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने कहा सिंद्री फर्टिलाइजर प्लांट का उद्गाटन किया है जारखंड में किस राज्य की पर सिद कटक रूपा ताराकसी सिल्वर फिलिग्री ने जी आई टैगर जित किया उडिसा हाल ही में किस राज्य सरकार ने इंद्रम्मा आवाश योजना शुरू करने की गोशना की है वो की है तेलंगाना शहर ने हाल ही में प्रोकब डिलीग सीजन 10 का विजेता कोन बने है पुने रिपल्टन किसको हराया है हरियाना स्टिलर्स को जो भारत पैट्रोलियम स कौन सा है गोवा है और हाल ही में कहां महराना परताप की 21 फीट उची परतिमा का नावरण किया गया है है कि उसके बाद आता है हाल ही में गरबबात को समवैदानिक अधिकार constitutional right बनाने वाड़ा दुनिया का पहला देश कोन सा बना है फ्रांस बना है मार्स दो हजार चोबिस में किस राज्य ने विद्वा पुनरविवा प्रोचसान योजना शुरू की है तो वो की है जारकंड ने परधान मंतरी नरेंदर मोदी ने भारत की पहली अंडरवोटर से लगाड़न का वेस्ट बंगाल पस्चिम बंगाल में जो वीस आइपर्नीत है वो किस गेम से रिलेटिड है वो रिलेटिड है बैड मिंटन से उन्होंने सन्यास लेने की गोशना की है हाल ही में चक्षू, चक्षू मतलब आख से रिलेटिड होता है, प्लेटफॉर्म किसने लॉंच किया है, दूर संचार विबाग ने लॉंच किया है हाल ही में दुनिया के सबसे अमिर व्यक्ति कौन बने है, जैफ वेजोस बने है, वेश्वीक जैन, शांती राजदूत से किसे सम्मानित किया गया है, आचारिय लोकेश मुनी को सम्मानित किया गया है हाल ही में भारत का पहला रास्टिय डॉल्फिन अनुसंदान केंदर का उद्गाटन किया गया बिहार में हंगरी के नई राष्टपती कौन बने है तामस सुल्योक और किस राज्य में चाप चरकुट्ट्योहार मिजोरम में ठीक है उसके बाद आता है भारत के पहले स्मोल स्केल एल एन जी यूनिट का उद्गाटन किस राज्य में किया गया है MP मध्यपरदेश में किया गया है हाल ही में किसे महरास्टर भूशन पुरसकार दो हजार चोबिस मिला है डोक्टर परदीप महाजन को मिला है केई पैन्योर जो खबरों में था किस राज्य का 26 माजिला बन गया है वो बना है अरुनाचल परदेश का जो LNT होता है लार्शन एंटरबो उसने अपना पहला सवदेश निर्मित इलेक्टरोलाइजर की स्थान पर प्रारम किया है गुजरात में INS जटायू का उद्गाटन किसका INS जटायू का उद्गाटन कहा किया गया मेनी कोई लक्षदीप में किस खिलाडी को बोब जेन्स पुरसकार के लिए चुना गया टाइगर वूड्स को वर्ष तो हजार सताइस की विश्व एतलेटिक सेंप्येंशिप की मेजबानी कौन सा देश करेगा चाइना करेगा OTT प्लैटफर्म सी स्पेस लोंच किया है केरला ने और भारत की पहली AI टीचर का नाम क्या है आईरिस इंदरा गांधी प्यारी बहना सुक सम्मानिद योजना किसने शुरू की है हिमाचल परदेश ने ठीक है यह हमारे वीकली करंट अफेर्स थे अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद